नमस्ते मेरे सारे स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है बायो वर्ल्ड में। मैं Priti Mathur. आज बात करेंगे सेल्स के बारे में। सेल्स का मतलब कोशिका के बारे में हम बात करेंगे। सेल्स टाइनी यूनिट है हर प्लांट की, हर एनिमल की और हर ह्यूमन बीइंग की। ये टाइनी यूनिट है और इसी से बनकर, इसी से बनते हैं टिश्यूज़ और टिश्यूज़ से बनते हैं ऑर्गन। बहुत सारे CELL से मिलके बनते हैं टिश्यूज़ और बहुत सारे टिश्यूज़ से बनते हैं ऑर्गन, ऑर्गन से बनते हैं ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गन सिस्टम से बनता है पूरा एक ऑर्गेनिज्म। या आप बात कर ली प्लांट्स की, या आप बात कर लीजिए किसी भी एनिमल की, या आप बात कर लीजिए किसी भी ह्यूमन बीइंग की। तो हमारे यहाँ अंदर जो भी रिएक्शंस होते हैं ये कहीं और नहीं, ये हमारे सेल्स के अंदर ही होते हैं या कई सारे सेल्स मिलके टिश्यूज़ में करते हैं। जैसे ब्लड, ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है और इसमें बहुत सारे सेल्स हैं और ये सेल्स कनेक्टेड नहीं है। आपको पता है W B C, R B C, platelets, ये बिल्कुल भी कनेक्टेड नहीं है और ये प्लाज्मा में इन ये रहते हैं और एक दूसरे से कम्युनिकेशन करके पूरी मैकेनिज्म होती है। तो मैं यहाँ पे ये मेन एम्फेसिस करना चाहती हूँ कि सारी mechanism, maximum mechanism, maximum reactions ये सारे सेल्स के अंदर होते हैं। प्लांट को मैं कहूँगी कि प्लांट में जो सेल्स हैं वो ज़्यादा एफिशिएंट हैं क्योंकि इनके अंदर फोटोसिंथेसिस भी होती है। ये फूड बनाते हैं पूरी प्रकृति के लिए, पूरे क्रिएचर्स के लिए फूड बनाते हैं, सिर्फ ये प्लांट्स बनाते हैं। और ये प्लांट्स इतने कैपेबल हैं, इनके सेल्स इतने कैपेबल हैं कि फूड तो बनाते बनाते हैं, साथ में आपको ऑक्सीजन भी देते हैं, पूरी प्रकृति को ऑक्सीजन देते हैं ये। तो सेल्स एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग यूनिट है। कहने के लिए इतना टाइनी है कि हमें दिखता भी नहीं है, जब हम माइक्रोस्कोप की हेल्प लेते हैं तभी दिखता है। और सेल्स के अंदर जैसे जैसे देखिए एडवांसमेंट होता गया साइंस का, वैसे वैसे हमें चीज़ें पता चलती गई। तो साइंस का एडवांस हुआ तो हमें CELL पता चला, और एडवांस हुआ तो हमें ये पता चला कि उसके अंदर न्यूक्लियस है, और और एडवांस हुआ और ज़्यादा आपके इंस्ट्रूमेंट्स आए तो हमें पता चला उसके अंदर ऑर्गेनेल्स हैं।
जब और एडवांस हुआ तो जैसे कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी एडवांस आया तो हमें पता चला कि उसके अंदर ऑर्गेनल्स हैं और ऑर्गेनल्स किस तरह के स्ट्रक्चर के हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं नेक्स्ट वीडियो में भी आपको स्ट्रक्चर सेल्स के बारे में बताऊंगी। अभी हम सिर्फ सेल्स के बारे में समझ लेते हैं। तो आ, मैं आपको जैसा कि मैंने बताया कि सेल्स के अंदर इतनी ज़्यादा मेटाबॉलिज्म होती है, उसी के अंदर न्यूक्लियस है, उसी के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया है, उसी के अंदर और गोल्जी बॉडीज़, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये सारी चीज़ें एक दूसरे के साथ में कोऑर्डिनेशन करके रिएक्शंस होती हैं। सेल्स के अंदर 70 टू 90 परसेंट वाटर होता है जो साइटोप्लाज्म के रूप में होता है। साइटोप्लाज्म क्या है? साइटोप्लाज्म में बहुत सारे एंजाइम्स, प्रोटीन्स, मिनरल्स, विटामिन्स, ये सारी चीज़ें डिज़ोल्व रहती हैं और उनके अंदर जो एंजाइम्स होते हैं वो रिएक्शंस में हेल्प करते हैं। ए प्रोडक्ट बी प्रोडक्ट बना तो उसके लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम है, बी प्रोडक्ट सी प्रोडक्ट बना उसके लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम्स है। ये सारे के सारी जो चीज़ें हैं वो सेल्स के अंदर होती हैं। तो सेल्स कहने के लिए बहुत टाइनी है, मैं बार बार बोल रही हूँ, बहुत टाइनी है, माइक्रोस्कोपिक है, लेकिन अपने आप में इस इसका एक विशाल विशाल रूप है अपने आप में। ये एक, इसको अगर ऐसे फील किया जाए, ये एक सागर है जिसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनल्स फ्लोट करते रहते हैं और ये एक बहुत ही स्पेसिफिक काम करते हैं, बहुत ही नियंत्रण में काम करते हैं, बहुत गज़ब का कंट्रोल है इनका, अपने ही काम पे बहुत गज़ब का कंट्रोल है। तभी हम रोज़ सही रहते हैं, तभी हम रोज़ स्वस्थ रहते हैं, क्योंकि हमारे सेल्स परफेक्टली काम कर रहे हैं। आपको पता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है, डीएनए आरएनए बनाता है, आरएनए बाहर निकलता है, राइबोसोम के साथ मिलकर के प्रोटीन सिंथेसिस करता है। जो प्रोटीन्स है वही एंजाइम्स का फॉर्म ले लेती हैं। तो सारा जो काम है, कंट्रोलिंग है, पूरी बॉडी की कंट्रोलिंग, ये हमारे सेल्स पे ही डिपेंड करता है। तो बहुत ज़रूरी है कि हम अपने सेल्स को हेल्दी रखें, इसलिए हेल्दी खाना खाएं, क्योंकि सारे रिएक्शंस हम चाहते हैं कि सही सही होते रहें। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आ रही हूँ आपके साथ सेल्स का स्ट्रक्चर लेकर के। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।